Welcome back to the channel again और आज हम बात करने वाले हैं most cheapest most affordable best protein source के ऊपर। तो best affordable cheapest protein source है अपने सबके प्यारे अंडे, जो कम रेट में मिल भी जाता है और न्यूट्रिशन भर भर के। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और सीधा वीडियो पे चलते हैं। प्रोटीन सोर्स के ऊपर बात कर रहे हैं और ब्रो साइंस के ऊपर बात नहीं करेंगे, ऐसे कैसे चलेगा? तो जब हम एग्स की बात करते हैं ना मोस्ट ऑफ़ द ट्रेनर्स या फिर बहुत लोग मोस्ट ऑफ़ द पीपल जो बड़े लेवल पे है वो भी ऐसे बोलते हैं कि जो एग वाइट्स है बस उसको खाना चाहिए और egg yolks को फेंक देना चाहिए। अब मैं उसके खिलाफ बोलूँगा। लोग बोलते हैं उस पर खाने से कोलेस्ट्रॉल हो जाएगा। अब मेरे बात ध्यान से दिमाग लगा के, कान खोल के, आँख खोल के, सब खोल के सुनो शांति से, फिर आप डिसाइड करना कि आपको egg yolks खाने हैं या नहीं खाने। तो सबसे पहले आता है प्रोटीन कितना होता है। एक एग, होल एग की बात कर रहा हूँ, एक एग में होता है छः ग्राम के आसपास प्रोटीन, छः ग्राम या कभी कभार पाँच, कभी कभार सात, मतलब एवरेज का छः ग्राम प्रोटीन होता है। वहां से अगर egg YOLK फेंक देंगे, वहां से हम लोग तीन ग्राम प्रोटीन गुमा, गुम हो गया, मतलब हम लोगों को बस तीन ग्राम प्रोटीन मिलता है एक अंडे से। ठीक है, हम लोग का प्रोटीन इंटेक पूरा नहीं हो रहा है, वहां से हम लोग तीन ग्राम प्रोटीन फेंक रहे हैं। क्या मतलब? हाँ, अंडे किसको फेंकना चाहिए किसको नहीं फेंकना चाहिए उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, वो भी लास्ट में। अभी मैं बस न्यूट्रिशनल वैल्यू की बात कर रहा हूँ। एग, EGG YOLK में क्या क्या न्यूट्रिशनल वैल्यू होता है। सबसे पहले उसमें होता है तीन से चार ग्राम प्रोटीन, वो भी लीन प्रोटीन, होल प्रोटीन जो बोलते हैं उसमें होता है, EGG YOLK में होता है। वो अपने बॉडी के लिए बहुत प्यारा चीज़ है। तो क्यों है अपना जो एग वाइट अपने बॉडी के लिए अच्छा? फर्स्ट उसमें होता है ओमेगा थ्री, जो हम लोग अलग से सप्लीमेंट लेते हैं। मैं फिश ऑयल की बात नहीं कर रहा हूँ, फिश ऑयल अच्छा है नो डाउट, उसको हम लोगों को लेना चाहिए। जब कि हम लोगों को यहाँ से मिल रहा है ओमेगा थ्री, हम लोग उसको क्यों ना ले? अपने बॉडी के लिए अच्छा है, कहाँ कहाँ के लिए, स्किन के लिए अच्छा है, ब्रेन्स के लिए अच्छा है, फिर अपने बोन्स के लिए अच्छा है, स्किन के लिए अच्छा है। ये है मेरे अंडे, ठीक है, मैं होल एग्स खाता हूँ, कभी कभार मैं फेंकता हूँ, क्यों फेंकता हूँ मैं बताता हूँ लाइक वो लास्ट में। उसके बाद इसमें, उसके बाद एग्स में होते हैं vitamins, vitamin B one, vitamin B two, vitamin D भी होता है जो हम लोग धूप से मिलता है, लेकिन हम सुबह कोई उठते नहीं है तो विटामिन डी मिलना बहुत मुश्किल है, उसके लिए हम लोग अलग से सप्लीमेंट लेते हैं। जब इसमें भर भर के विटामिन डी पड़ा है, हम लोग जेड एम ए का सप्लीमेंट लेते हैं, भाई नींद पूरी नहीं होती हम लोग का, जेड एम ए का सप्लीमेंट लेते हैं। इसमें भी जिंक भी है, मैग्नीशियम भी है।
अब इतना कुछ है इसमें तो इसको फेंकना क्यों है? ये one of the best nutrition है दुनिया का। इससे अच्छा न्यूट्रिशनल वैल्यू का कुछ चीज़ है ही नहीं। प्रोटीन है, जितना जो जो आपको न्यूट्रिशन चाहिए सब कुछ है। कुछ बोलते हैं कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। अब अभी बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल के ऊपर। लोग बोलते हैं कि भाई ये खाने से कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, कोई बोलते हैं मोटे हो जाते हैं। पहली बात तो सुनो, हमको गुड फैट्स की ज़रूरत है। अब गुड फैट्स यानी कि जो बादाम से मिलता है या फिर कोई भी नट्स से मिलता है, तो हम लोग वो खा सकते हैं, तो ये क्यों नहीं खा सकते? हम लोग गुड फैट बॉडी में अच्छा होता है, अपना ब्रेन के लिए अच्छा होता है, ओमेगा थ्री है इसमें, तो फैट्स थोड़ा बहुत खाना चाहिए भाई। हम लोग वेट लॉस कर रहे हैं, वेट गेन कर रहे हैं, कोई मतलब नहीं है। जो हम लोग को इसमें न्यूट्रिशन है ना, वो अपने बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। लोग बोलते हैं कि ये खाने से मोटे हो जाएंगे, क्यों मोटे होंगे भाई? इसमें कैलोरी ज़्यादा है भाई, कितना कैलोरी ज़्यादा है? वो कैलोरी एक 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 चम्मच ओट्स कम खा लो ना, ख़त्म बात। उसमें क्या क्या रोना धोना है भाई? मतलब कोई लॉजिक आपको ढूंढ के मिलेगा ही नहीं। अभी बात करते हैं कितने अंडे सेफ होते हैं। वो सेफ का कोई लिमिट ही नहीं है। किसी को एक खाने से प्रॉब्लम हो जाता है, किसी को दस खाने से प्रॉब्लम नहीं होता। तो वो डिपेंड करता है किसको एलर्जी है, किसको क्या है, कि वो कौन मोटे हैं कौन पतले हैं, उसमें बहुत कुछ के फैक्टर्स है, उस पर डिपेंड करता है। अभी मैं बोलता हूँ मैं कितने अंडे खाता हूँ। देखो मैं दिन का तीन अंडे खाता हूँ, ठीक है। वो इनमें से दो egg yolks खा लेता हूँ, एक यॉक फेंक देता हूँ। वो फेंकता हूँ क्यों? मेरे को एलर्जी है, ठीक है। यॉक खाने से मेरे को एलर्जी हो जाता है, आपको एलर्जी नहीं भी हो सकता है, हो भी सकता है, ठीक है। अभी लोग बोलते हैं कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, कैसे कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा भाई? आप कौन से दिन के दस बारह अंडे खा रहे हो, खा रहे हो तो एक या दो अंडे, उसमें से अगर थोड़ा बहुत चला भी जाता है क्या फ़र्क पड़ता है भाई? तुम workout कर रहे हो ना, वो निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जो workout नहीं करते ना उनको प्रॉब्लम है। आपको workout भी कर रहे हो, फिर ये बात ऐसा हो गया ना कि सोयाबीन खाने से एस्ट्रोजन बढ़ जाता है, मैन बढ़ जाता है, कोई सेंस ही नहीं बनता भाई, कोई सेंस ही नहीं बनता। मैं बोलता हूँ अंडे खाओ, अंडे का यॉक्स भी खाओ, ठीक है। आप दो या तीन अंडे खा रहे हो, क्या फ़र्क पड़ता है? आप अगर दस बारह अंडे खा रहे हो फिर प्रॉब्लम है कि हाँ यॉक फेंकना है ये वो, भाई कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि हम लोगों को कैलोरी काउंट रखना ज़रूरी नहीं है, वैसे ही egg YOLK फेंकना ज़रूरी नहीं है। बस इतना ही था आज का वीडियो। मैं अपना egg YOLK के साथ एंजॉय करता हूँ, तब तक आप भी एग्स खाओ, बिंदास दबा के खाओ, दबा के बॉडी बनना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then मस्त खाओ, फिट रहो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।